नमस्कार everyone, welcome back, you are watching Gnostic. तो आज हम करेंगे Antonyms, स्टार्ट हो जाएगा लेटर ए से। यह है पार्ट 81। तो सीरीज़ पूरी जो कमिटमेंट था वो पूरा कंटिन्यू करेंगे, ठीक है। तो Antonyms देखेंगे A to Z लेटर तक, ठीक है। उसके बाद ईडियम्स करेंगे, ठीक है। तो लेटर ए अबैंडन, तो आपको पहले एक रिकैप दे देता हूँ। वर्ड, इंग्लिश मीनिंग या इंग्लिश डेफिनेशन और हिंदी मीनिंग, हिंदी का अर्थ, और ये 10 या 12 मिनिमम 10 तो होंगी Antonyms, ठीक है। तो पहला वर्ड है अबैंडन, इसका मतलब होता है त्याग देना, टू लीव बिहाइंड और गिव अप। इसका Antonyms होंगे रिटेन करना, मेंटेन करना, uphold, support, cherish, keep, continue, preserve, hold on to, clinch to, embrace, nurture, ठीक है। एब्रीविएट का मतलब होता है छोटे में लिखना, शॉर्ट में लिखना, ब्रीफ, कंसाइज, समरी, ये सब है संक्षिप्त में, ठीक है, कंडेंस फॉर्म में। तो एक्सपेंड इसका Antonyms है elongate, lengthen, amplify, extend, increase, stretch out, prolong, elaborate, detail, spell out और एक्सपाउंड। तो स्टार्टिंग में अनईजी हो सकता है क्योंकि हम यहाँ पे इसके Antonyms कर रहे हैं, ठीक है। तो आगे चलते हैं। अबेस का मतलब होता है किसी को नीचा दिखाना, लोअर इन अ रैंक और पोजीशन। तो इसके Antonyms हैं elevate, uplift, honour, excel, dignify, raise, promote, aggrandize, ennoble, glorify. अब देखो मेरे को इससे याद आया, अपलिफ्ट से याद आया मेरे को, जो हमारे फॉर्मर वाइस प्रेसिडेंट थे वेंकैया जी, वेंकैया नायडू जी, हम ऐसे बोलते हैं ना इंग्लिश में, I beg to say that, ऐसे हम यूज़ करते हैं काफ़ी अंग्रेजी में। तो आई बैग मतलब होता है मैं भीख मांगता हूँ कुछ बोलने के लिए। तो उन्होंने बोला था it should be replaced with I raise या राइज टू से दैट, ठीक है। तो ये वर्ड से बहुत बड़ा डिफरेंस होता है। तो हमें हाथ किसी पे नहीं फैलाना है बल्कि देना है, ठीक है। आगे चलते हैं। अबेट का मतलब होता है कम करना, टू लेसन और रिड्यूस इन इंटेंसिटी। Antonyms हैं इसके increase, intensify, accelerate, heighten, amplify, magnify, strengthen, augment, boost, enhance, raise, multiply. Abdicate त्यागना, टू रिनाउंस और रेलिंक्विश अ थ्रोन और पावर और समथिंग एल्स, ठीक है। Antonyms अज्यूम करना, take on, retain, keep, hold on to, claim, clinch to, seize, usurp, maintain, continue, uphold, ठीक है।
एबडक्ट का मतलब होता है अपहरण करना, टू किडनैप और टेक समवन बाय फोर्स। तो अपहरण करना है तो यहाँ पे होगा फ्री करना, तो वही है release, free, liberate, rescue, save, deliver, unbind, let go of, return, restore, reunite. Apathy, this is apathy मतलब उदासीनता, ठीक है, लैक ऑफ इंटरेस्ट और इमोशन। एक होता है एंटीपैथी, आगे आएगा, उसका मतलब होता है डिसलाइक, घृणा करना। तो वापस वर्ड पे आते हैं, इसका मतलब तो अपैथी मतलब उदास, ठीक है। इसके Antonyms हैं इंथुजियाज्म, पैशन, जील, fervour, interest, excitement, involvement, engagement, concern, empathy, sympathy, compassion. तो हमने ये डिफरेंस देखा है प्रीवियस पार्ट्स में, अगर आप रिकॉल कर पा रहे हो तो बहुत बढ़िया है, नहीं तो आप पीछे आप देख सकते हो, ठीक है। आगे चलो। एप्लॉड का मतलब होता है ताली बजाना, किसी की प्रशंसा करना, टू शो अप्रूवल और प्रेज बाय क्लैपिंग। क्रिटिसाइज करना, Antonyms हैं इसके condemn, denounce, disapprove, censure, rebuke, reprimand, chastise, berate, reproach, fault और ब्लेम। एंटीपैथी, जब एपैथी करे तो हमने देखा था, एपैथी मीन्स उदास, और एंटीपैथी मतलब होता है डिसलाइक, विरोध, घृणा, ठीक है। Antonyms इसके affinity, liking, fondness, attraction, sympathy, rapport, harmony, agreement, approval, support, admiration और लव। एडमेंट मतलब अटल, ढीठ भी कह सकते हो उसे। रिफ्यूजिंग टू परसुएडेड और चेंज वंस माइंड, तो वो ढीठ है, स्टबन है, अटल है, ठीक है। कॉन्टेक्स्ट इंपॉर्टेंट है, अच्छे वे में भी हो सकता है और नेगेटिव वे में भी हो सकता है। तो उसके Antonyms देखते हैं। फ्लेक्सिबल है जो, प्लायबल है, यील्डिंग, कंप्लायंट, अडेप्टेबल, एमिनेबल, ठीक है, accommodative, open minded, receptive, willing, compromise और मेलिएबल। एडजर्न का मतलब होता है स्थगित करना, ये ज़्यादातर कार्रवाई में होता है संसद की, ठीक है। टू सस्पेंड और postpone a meeting session to a future time, बाद के लिए। Antonyms हैं इसके convene, assemble, gather, meet, resume, reconvene, continue, carry on, proceed, hold, stay in session. तो सेशन कौन सा है? ये पार्लियामेंट्री सेशन है या फिर स्टेट का जो सेशन है वो, ठीक है। लेजिस्लेटिव। अटेनमेंट मतलब होता है प्राप्ति करना, एक्ट ऑफ अचीविंग और रीचिंग अ गोल, ठीक है। Antonyms हैं इसके failure, defeat, loss, setback, frustration, disappointment, under achievement, non fulfilment, falling short, missing the mark, unattained, ठीक है। तो एक लाइन याद आ रही है वो आपसे शेयर कर देता हूँ कि हार जाना बुरा नहीं होता है, बट हार मान लेना बुरा होता है, ठीक है। तो आगे चलते हैं। एमनेस्टी का मतलब होता है क्षमा करना, ठीक है, पार्डन फॉर पास्ट ऑफेंसेस और a general forgiveness. Punishment, penalty, retribution, vengeance, retaliation, reprisal, justice, accountability, responsibility, consequence. तो ये क्षमा है, यहाँ पर दंड देना है, ठीक है। अमलगमेट या अमलगमेशन मतलब होता है मिश्रित करना, मिला लेना, ठीक है, कंबाइन कर देना। तो यहाँ पे कंबाइन है तो यहाँ पे अलग कर देना वाला होगा, ठीक है। तो अमलगमेशन या अमलगमेट मतलब होता है to combine, unite to form one organisation और स्ट्रक्चर। Antonyms हैं separate, divide, segregate, dissociate, disunite, detach, disband, dismantle, disassemble, disconnect और ब्रेकअप। एफेबल का मतलब होता है मिलनसार, तो ये फ्रेंडली है, ये अनफ्रेंडली होगा, ठीक है। तो एफेबल मतलब friendly, good natured, easy to talk to, approachable है, ठीक है, ऐसा। Antonyms है इसकी unfriendly, hostile, aloof, distance, cold, standoffish, unapproachable, reserved, unsocial, unsociable, inhospitable, unkind, ठीक है, ये सब। शाय, तो ये सब। एड का मतलब होता है हेल्प, सहायता, असिस्टेंस और support given to those in need, ठीक है। तो इससे एक और चीज़ याद आई मेरे को, एक होता है गोल्डन आवर। जब किसी का एक्सीडेंट हो जाता है तो विद इन फर्स्ट आवर उसको गोल्डन आवर कहते हैं, एक्सीडेंट के पहले घंटे को, क्योंकि उसमें जो व्यक्ति विशेष है उसकी जान बच सकती है, तो इसलिए उसको गोल्डन आवर कहते हैं। तभी कहते हैं गोल्डन आवर में आप उसको हॉस्पिटल पहुंचाएँ, जिसे कहते हैं गुड सेमारिटन, ठीक है। तो एड है सहायता करना, तो यहाँ पे क्या होगा, सहायता नहीं करना। तो hinder, obstruct, impede, hamper, thwart, block, prevent, discourage, deter, oppose, resist. Ample का मतलब होता है प्रचुर मात्रा में, बहुत सारा, ठीक है। तो इनफ और मोर देन इनफ, प्लेंटीफुल, तो यहाँ पे प्लान बहुत सारा है तो यहाँ पे कम होगा। तो insufficient, inadequate, scanty, meagre, limited, restricted, scarce, sparse, lacking, deficient, short.
एम्बिगुअस का मतलब होता है अस्पष्ट, तो यहाँ पर स्पष्ट होगा। तो open to more than one interpretation, तो उसके बहुत सारे इंटरप्रिटेशन होते हैं, जैसे कुछ अंग्रेजियों के वर्ड होते हैं, ठीक है। अनक्लियर है जो कि अनसर्टेन है, ठीक है, क्रिप्टिक है ये सब। Antonyms clear, definite, unambiguous, explicit, precise, specify, certain, straightforward. तो अनइवोकल, अनमिस्टेकेबल, एविडेंट है जो, ठीक है। एनिमेटेड हमने पहले भी देख रखा है, तो I am sure आपको पता ही होगा, ये जीवंत जिसे कहते हैं, लाइवली जो है, full of life, excitement, lively. तो ये फुल ऑफ एनर्जी है, ये लो ऑन एनर्जी होगा। तो dull, lifeless, lethargic, listless, apathetic, inactive, sluggish, unenthusiastic, uninspired, flat, boring. आज का लास्ट वर्ड है एडुलेशन, मतलब होता है खुशामद करना, ठीक है, चापलूसी करना। तो एक्सेसिव प्रेज करना किसी की, फ्लैटरी करना, ठीक है। तो ये खुशामद करने वाला, ये खुशामद नहीं करने वाला है, मतलब ये प्रेज कर रहा है, ये क्रिटिसाइज करेगा। तो criticism, disapproval, censure, reproach, blame, condemnation, denunciation, rebuke, reprimand, chastisement. तो ये दोनों एक्सट्रीम है, एक तरफ ये प्रेज कर रहा है, एक तरफ ये नीचा कर रहा है, तो एक बैलेंस होना चाहिए, ठीक है। तो ये थे आज के ट्वेंटी वर्ड्स। अब मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में।